यस, हाय बेटा, this side CA CS harish A mathariya और आज 11th standard Maharashtra board अकरावी book keeping and accountancy में सेकंड नंबर का आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से जो सेकंड नंबर का टॉपिक है वो टॉपिक हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं मेरे बच्चे, जिसका नाम है meaning and fundamentals of double entry book keeping. बेटा एक चीज आपको बता दूं, this is one of the most important topic. बेटा पूरे सिलेबस में अगर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा या फिर आपके अकाउंटिंग का जो बेस है वो ये वाला टॉपिक है। वैसे हमने बेसिक्स ऑफ accounts में इस टॉपिक की थोड़ी बहुत झलक देख चुके हैं बेटा। हम लोग बेसिक्स ऑफ accounts में हमने थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में जो इनिशियल Lectures है बेटा आपके लेक्चर 1 2 3 4 जो हमने 11th standard accounts के ऑलरेडी लिए हैं, उसके अंदर में हमने अकाउंटिंग कैसे करना है, डेबिट क्रेडिट उसके बारे में देखा है। लेकिन इस टॉपिक में हम लोग वो सारी चीजें फिर से बहुत ज्यादा डिटेल में देखेंगे। साथों साथ ये भी बताऊंगा कि एग्जाम में उसके ऊपर क्वेश्चंस कैसे आते हैं बेटा। डन। सो आज पहला लेक्चर है बेटा इस सेकंड नंबर के टॉपिक का, आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से सेकंड टॉपिक है meaning and fundamentals of double entry book keeping, बरोबर है। अब, अ, आज पहले लेक्चर में आपको टेक्स्ट बुक का कोई काम नहीं है, मेरी कोई नोट्स की जरूरत नहीं, बस जो कुछ मैं स्क्रीन पे लिख रहा हूं आप सारी चीजें लिख करके लेना बेटा। यहां पे देखो क्या लिखा है, double entry book keeping, double entry, double entry, बरोबर है 2। सर ये डबल ही क्यों है, ट्रिपल क्यों नहीं है या सिंगल क्यों नहीं है? देखो बेटा ध्यान देना, हम लोग double entry system ही क्यों देखते हैं तो उसके पीछे की वजह है, दुनिया में जब भी ट्रांजैक्शन होते हैं, दुनिया में जब भी व्यवहार होते हैं, तो हर बार लेन देन होता है, लेन देन। ये हम है, ये कोई दूसरी पार्टी है। सो दुनिया में जब भी कोई ट्रांजैक्शंस होता है बेटा, तो ट्रांजैक्शन में मिनिमम कितनी पार्टी होती है? दो। मिनिमम कितनी पार्टी रहेगी? दो। और ट्रांजैक्शन में क्या रहेगा? लेन देन रहेगा, लेन देन रहेगा इन, इन मनी और इन मनी और मनीज वर्थ। जो भी कुछ बता रहा हूं बहुत काम का है, एकदम आसान भाषा में गावरान लैंग्वेज मध्ये सांगत आहे बड़ा। सारी चीजें आपने आपके नोटबुक में लिख करके लेना है। And this is one of the most important topic. अगर आपको अकाउंटिंग सब्जेक्ट में आगे भी आप CA, CS, CA में कोई कोर्स करो, प्रोफेशनल कोर्स करो, बीकॉम करो, एमकॉम करो, चाहे और कोई अकाउंटिंग की जॉब करो, तो ये वाला टॉपिक आपको जहां जहां अकाउंटिंग है वहां वहां लाइफ टाइम आपको सपोर्ट करने वाला है मेरे बच्चे। थोड़ा बहुत आपको एनर्जी में कमी दिखेगी क्योंकि फीवर चल रहा है बेटा, इसलिए मैं ज्यादा चीख पुकार करके आज लेक्चर नहीं लूंगा, एकदम स्लो हल्की आवाज में धीरे धीरे आपको पढ़ाने जा रहा हूँ बेटा। डन, सारी चीजें लिख करके रखना है। सो double entry system का पहला लेक्चर है बेटा। This is lecture number 1 of your topic number 2। Topic दूसरा आणि बाळा लेक्चर पहला। दूसरे टॉपिक का ये पहला लेक्चर है, दूसरे टॉपिक का ये <coughs> पहला लेक्चर है बेटा। चलो आगे चलते हैं। देखो ट्रांजैक्शन में हर बार आपको क्या रहेगा, लेन देन मिलेगा, और लेन देन इन मनी और मनीज वर्थ, पैसा या पैसे की कीमत में लेन देन हो रहा है बिटवीन टू पार्टीज और पर्सन। मिनिमम कितनी पार्टीज रहेगी, दो, उनके बीच में व्यवहार हो रहा है, ट्रांजैक्शन हो रहा है मनी और मनीज वर्थ में, ये सुन। तो यहाँ पे लेन देन ये दो चीजें, इसीलिए इसी को हम लोग प्यार से ड्यूअल एस्पेक्ट, दो नजरिए, दो अप्रोच, लेन देन है। इसके अलावा और तीसरा कुछ नहीं होता है। जब भी व्यवहार होता है तो लेन देन ही होता है। इसीलिए हमने, इसीलिए हमने ये बोला कि हर ट्रांजैक्शन के, each and every transaction, each and every transaction have two aspects. Her transaction के कितने एस्पेक्ट्स है, टू एस्पेक्ट, टू अप्रोच, दो नजरिए, दो अप्रोच है, दो एस्पेक्ट है। उन्हीं को हम लोग प्यार से डेबिट एस्पेक्ट और क्रेडिट एस्पेक्ट कहते हैं। Debit debire which means to left, credit credire which means to right. छोड़ो ना, इसके मीनिंग से हमें कुछ नहीं करना है। जब भी आप अकाउंटिंग करोगे तो आपको पता है दो नजरिए, दो एस्पेक्ट से, दो अप्रोच से आपने ट्रांजैक्शन को देखना है, दो नजरियों से देखना है, डेबिट एस्पेक्ट और क्रेडिट एस्पेक्ट। सर कैसे देखना है, सर हम लोग इस टॉपिक में क्या पढ़ने वाले, सब बता दो बेटा। इस टॉपिक में हम लोग बेसिकली सीखने वाले हैं कि जब भी किसी बिजनेस में ट्रांजैक्शंस होते हैं तो उसकी अकाउंटिंग एंट्रीज हम लोग कैसे कर सकते हैं, अकाउंटिंग एंट्रीज के कितने सिस्टम हैं, किस किस सिस्टम से हम लोग अकाउंटिंग कर सकते हैं। ऑलरेडी हमने बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में मॉडर्न अप्रोच देखा था, जिसमें हमने ये देखा था, अगर आपको याद आ रहा होगा तो assets, drawing, debtors, expense and losses are always having debit balances. Liabilities, capital, creditors, incomes and gains are always having credit balances. और हमने ये देखा था asset, drawing, debtors, expense, losses, ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट करो। Opposite liability, capital, creditors, incomes and gains, इनका क्रेडिट बैलेंस है, ये बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो। अपोजिट बोलने का काम नहीं है, डोंट वरी, वो सारी चीजें मैं आज रिपीट करवाने वाला हूं एकदम जीरो से, एकदम शांति में, क्योंकि ये चैप्टर बहुत जरूरी है। आपके एग्जाम में इस चैप्टर का वेटेज सबसे ज्यादा है, बाकी सारे चैप्टर से इस चैप्टर का वेटेज ज्यादा है, क्योंकि ये चैप्टर में हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो सारे चैप्टर्स में आने वाला है। लाइफ टाइम अकाउंटिंग सब्जेक्ट में इस चैप्टर को हम लोग कंसिडर करने वाले बेटा, लाइफ टाइम आपको इस चैप्टर की मदद मिलेगी। चलो थोड़ा सा आगे बढ़ते, प्लीज ध्यान देना, ये लिख लिया होगा आपने। सो हर ट्रांजैक्शन के दो पहलू है, लेन देन, debit aspect, credit aspect. Minimum दो पार्टीज लगती है बेटा। और अब इन ट्रांजैक्शंस को हमें क्या करना है, रिकॉर्ड करना है। इन ट्रांजैक्शन को हमें रिकॉर्ड करना है in a systematic way, in a systematic और structured way, with the help of rules of debit and credit, with the help of rules of debit and credit. Yes और नो?
सर आपने कुछ बताया था सर, ये अकाउंटिंग सिस्टम भी है और भी बहुत टाइप की अकाउंटिंग सिस्टम है, उसमें से हम लोग Double Entry System देख रहे हैं। प्लीज ध्यान देना, अगर मैं अकाउंटिंग सिस्टम की बात करूं, प्लीज ध्यान दे दो, जो कुछ बता रहा हूं सब चीजें लिखो, सब आगे कड़ियां एक दूसरे से जुड़ने वाली है मेरे बच्चे। अकाउंटिंग सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो अपना इंडियन सिस्टम भी है, देसी, एंड इंग्लिश सिस्टम भी है। इंग्लिश सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो उसमें सिंगल एंट्री भी है और Double Entry System भी है। सब बताता हूं किसका मतलब क्या है, सिंगल एंट्री सिस्टम और डबल एंट्री। इंडियन सिस्टम की बात करूं तो इसके अंदर में आपने सुना होगा बही खाता, किर्द, हिसाब किताब लिख करके रखना, महाजनी पद्धत, मारवाड़ी पद्धत। डोंट वरी, ना ही हमें ये पढ़ना है, ना ही हमें ये पढ़ना है हाल फिलहाल में। आगे आएगा आपको सिंगल एंट्री सिस्टम, लेकिन हाल फिलहाल में ना ही ये पढ़ना है, ना ही ये पढ़ना है। हमें हाल फिलहाल में पढ़ना है Double Entry System. ये ही आपकी साइंटिफिक मेथड है। इस मेथड से हमें एग्जैक्ट और करेक्ट इंफॉर्मेशन मिलेगी, टैलीड इंफॉर्मेशन मिलेगी। सर कैसे, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, सब बताता हूँ। एक चीज आप ध्यान रखना बेटा, जब भी देखो बचपन में आपकी मम्मा या पापा आपको पॉकेट मनी देती थी, है ना, अगर किसी ने पॉकेट मनी अगर लिया होगा मम्मी पापा से हर महीने के जेब खर्च के लिए, भत्ता पानी है ना, घरी तुम्ही आई वडिलांकडनं पैसे घेतात ना की ज-, शाळेत जाताना किंवा दर हप्त्याला दर महिन्याला हजार रुपये पाचशे रुपये दर हप्त्याला दोनशे रुपये, है ना। तो वो जो आप पॉकेट मनी लेते थे, आपने मम्मा पापा से पॉकेट मनी ले लिया, आपको पैसा मिल गया, बरोबर है। पैसा मिलने के बाद आपने लिख दिया दो सौ रुपये मिल गए, मम्मी पापा से दो सौ रुपये मिल गए। उसके बाद में आप जैसे जैसे उसमें से खर्चा करते थे, है ना, होटल में खाना खाने गए सौ रुपये चले गए, चाय पिया दोस्तों के साथ, है ना, कटिंग पिया, चाय पिया दोस्तों के साथ में, चाय पिया तो बेटा चाय के लिए आपको पैसे लग गए बीस रुपए, है ना। उसके बाद में आपने ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट किया, उसमें और लग गए बीस रुपए। बोलो आपके पास बचे कितने? आपके पास दो सौ में से सौ, बीस, बीस, एक सौ चालीस चले गए, सिक्सटी आपके पास बैलेंस है और हफ्ता खत्म हो गया। फिर से अगले हफ्ते के लिए पापा को बोला पापा दो सौ रुपए दो, है ना, पापा ने आपको दो सौ रुपए दे दिए, अब आपके पास हो गए दो सौ साठ रुपए। अब देखना जरा, ये जो आप हिसाब किताब लिख रहे थे ना, इसको भी हम लोग एक टाइप से अकाउंटिंग ही कहते हैं। ये भी तो आप हिसाब किताब ही लिख रहे हो। तो क्या हुआ, आपने डेबिट क्रेडिट के रूल्स यूज नहीं किए, तो क्या हुआ, आपने सिस्टमेटिक वे में नहीं लिखा, तो क्या हुआ, आप with the help of accounting principles नहीं लिखे। लेकिन this is also called as accounting. हम लोग बोल सकते हैं प्यार से ये सिंगल एंट्री सिस्टम है बेटा। सर ये कैसे सिंगल एंट्री सिस्टम है? ये देखो आपने अभी अभी जो किया ना, ये सिंगल एंट्री सिस्टम है। सर समझे नहीं, बताता हूं। आपने सिर्फ ट्रांजैक्शन का एक पहलू लिखा, सिर्फ एक पहलू, होटल के लिए खर्चा हो गया सौ रुपए। दूसरा पहलू क्या था? खर्चा हुआ सौ रुपए, और दूसरा पहलू ये था कैश कम हो गई सौ रुपए से। आपने कैश कम हो गई वो तो लिखा ही नहीं, आपने सिर्फ ये लिखा खर्चा सौ रुपए, होटल सौ रुपए, लेकिन दूसरा पहलू कैश कम हो गया तो लिखा ही नहीं। आपने सिर्फ ये लिखा चाय में खर्चा हुआ बीस रुपए। जो बच्चों ने बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स के लेक्चर देखे होंगे उनको समझ में आ रहा होगा। आपने सिर्फ टी अकाउंट लिख दिया, लेकिन कैश अकाउंट को तो क्रेडिट किया ही नहीं। दूसरा इफेक्ट कैश कम हो गई वो तो लिखा ही नहीं। आपने यहाँ पे ब्रेकफास्ट लिख दिया, कैश के बारे में लिखा ही नहीं। तो जब भी आप किसी ट्रांजैक्शन का सिर्फ एक पहलू लिखते हो तो इसका मतलब आप सिंगल एंट्री सिस्टम वहां पे यूज कर रहे हो। हर वो सिस्टम जो double entry system नहीं है वो सिंगल एंट्री सिस्टम है मेरे बच्चे। जैसे सब्जी वाला भी अकाउंटिंग करता है। सर सब्जी वाला कैसे? आप सब्जी वाले से सब्जी खरीद लो, आज वो सारी सब्जियां लेके आए, आपने उससे सब्जी खरीदी, ये सब्जी खरीदी, ये सब्जी वाला आपको सब्जी बेच रहा है, आपने सब्जी खरीद लिया उससे, और कितने के आपने पचास रुपए के भिंडी खरीदा उससे, है ना, भिंडी विकत घेतली पन्नास रुपयाची आहे, भेंडी भरवा बनवायची है घरी, है ना, तो भिंडी लिया उधारी में, आपका हमेशा का सब्जी वाला है, आप हमेशा उससे उधारी में सब्जी ले लेते हो। तो उसने आपके नाम पे पचास रुपए लिख दिए, उसने ये नहीं लिखा है कि किस चीज का पचास रुपए है। तो सब्जी वाला भी अकाउंटिंग जो कर रहा है सिंगल एंट्री। आप पंद्रह दिन बाद भी सब्जी वाले से पूछो भैया मेरे को कितने रुपए देना है, वो आपको तुरंत डायरी में देख के बता देगा भैया आपसे पचास रुपए लेना है। आप उससे ये पूछना ये किस चीज के पचास है, कौन सी सब्जी ली थी, आलू भिंडी बैंगन क्या लिया था, वो ये नहीं बता पाएगा, क्योंकि उसने सिर्फ एक पहलू लिखा कि मुझे पचास लेना है, किस चीज के है, कौन से सब्जी के है, वो उसने नहीं लिखा। मतलब उसने भी सिंगल एंट्री सिस्टम मेंटेन किया है। हमें सिंगल एंट्री सिस्टम अभी नहीं सीखना है क्योंकि ये अनसिस्टमेटिक है, इससे हमें परफेक्ट इंफॉर्मेशन, टैलीड इंफॉर्मेशन नहीं मिलती है। देखो जरा, वो सब्जी वाला भी डायरी मेंटेन करता है, ये पान वाला भी डायरी मेंटेन करता है बेटा, ये भी इसके अंदर सिर्फ इतना लिख के रख लेते हैं पचास रुपए लेना है, किस चीज का लेना है, कौन से सब्जी का, क्या लिया था, कितना किलो सब्जी लिया था, वो डिटेल नहीं लिखा इन्होंने। यस और नो। तो ये सब सिंगल एंट्री सिस्टम है। ना ही हमें ये देखना है अभी, ना ही हमें ये देखना है। हमें क्या देखना है मेरे बच्चे, हमें double entry system देखना है, double entry system. अच्छा सर, अब समझ में आया कि 11th स्टैंडर्ड में हम लोग book keeping and accountancy subject दे रहे हैं, जिस सब्जेक्ट में सेकंड नंबर का टॉपिक चल रहा है double entry system में हम लोग आज सीखने वाले how to record the entries with the help of rules of debit and credit. अब अगर मैं रूल्स की बात करूं तो अगेन दो रूल्स है मेरे बच्चे, दो रूल्स है। देखो ये double entry system आपको हेल्प करता है इन रिकॉर्डिंग द ट्रांजैक्शन।
In recording of transaction. Transaction record करने के लिए Double Entry System आपको हेल्प करेगा बेटा। अब ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने के लिए अगर वैसे देखा जाए ना तो बेटा दो रूल्स है, प्लीज अच्छे से ध्यान देना, प्लीज ध्यान देना। एक है ट्रेडिशनल जो पहले से चला रहा है। एक बार आपको याद है, आपका जीकेस, जीपीएस लोकेशन ऑन रखना मेरे बच्चे, आप अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हो जिसमें हम लोग अभी क्या देख रहे हैं, how to record the transaction, आपके टेक्स्ट बुक का सेकंड टॉपिक है। मैं मानता हूं ये मैंने ऑलरेडी बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में पढ़ा दिया, लेकिन अब, अब हमें आपके टेक्स्ट बुक के हिसाब से पढ़ना है। पहले बेसिक्स इसलिए पढ़ा है क्योंकि अब आपको आसान लगेगा, अब हम लोग उससे एक कदम आगे जाने वाले मेरे बच्चे, यस और नो। और दूसरे जो है रिकॉर्डिंग के जो दूसरे रूल है वो है बेटा modern rule, modern rule, modern rule. So traditional और मॉडर्न। सर हमने कौन से रूल से अकाउंटिंग करना, कोई भी रूल से करो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका आंसर बिल्कुल सेम आने वाला है। कौन सा अकाउंट डेबिट होगा कौन सा क्रेडिट होगा ये आपका आंसर बिल्कुल सेम आएगा, कोई भी रूल से करो। सर हमने जो बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स में पढ़ा था वो कौन सा रूल था, इसके पहले हमने मॉडर्न रूल देख लिया बेटा। सर मॉडर्न रूल क्या था, all assets, drawing, debtors, expense and losses are always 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 having debit balances. ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं डेबिट करो, कम हो रहे क्रेडिट करो, बढ़ना कम होना समझेगा ट्रांजैक्शन से। याद आ रहा है क्या? उसके बाद असेट के अपोजिट क्या है, लायबिलिटी, ड्राइंग के अपोजिट कैपिटल, डेटर्स के अपोजिट क्रेडिटर्स, एक्सपेंस के अपोजिट इनकम, लॉसेस के अपोजिट गेन, और इन सबका डेबिट बैलेंस के अपोजिट है इनका क्रेडिट बैलेंस। ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो, कम हो रहे हैं तो डेबिट करो। दैट्स इट। ये था आपका मॉडर्न रूल। काफी किताबों में इस रूल को ऐसे भी बताया हुआ है, देखना बेटा ध्यान देना। एसेट, एक्सपेंसेस, लायबिलिटीज, इनकम, इनका डेबिट बैलेंस है और इनका लायबिलिटीज और इनकम का क्रेडिट बैलेंस है। बढ़ते हैं क्रेडिट, कम हुआ डेबिट, बढ़ते हैं डेबिट, कम हुआ क्रेडिट। एक चीज आपको बता दूं, अगेन एक चीज बता दूं, जो बच्चों को असेट का drawing, debtors, expense, losses, liability, capital, creditors, income और गेन, इन सब का मीनिंग पता नहीं बेटा, पहले नंबर का टॉपिक जरूर आप वीडियो देखना, क्योंकि फर्स्ट नंबर का जो टॉपिक था, फर्स्ट टॉपिक इंट्रोडक्शन और बेसिक, उसमें मैंने सारी चीजों का मीनिंग इन डेप्थ में, इन डिटेल बताया हुआ है। असेट मतलब क्या, property of description of the business, then drawing owner अपने पर्सनल पर्पस के लिए बिजनेस से कुछ विड्रॉल कर रहा है, डेटर्स पार्टी या पर्सन जिससे कुछ लेना है, क्रेडिटर्स पार्टी या पर्सन जिसको कुछ देना है, एक्सपेंसेस बिजनेस के ऑपरेटिंग पेमेंट्स है बेटा, उसके बाद लॉसेस पेमेंट या आउटफ्लो तो हो गया लेकिन बेनिफिट नहीं मिल रहा है, लॉस हो गया है ना। इन सब का मीनिंग बताया हुआ है इनिशियल वाले पहले वाले चैप्टर में, है ना। अभी हमें यहाँ पे बेसिक नहीं देखना है, अभी यहाँ पे भी बेसिक पढ़ाना शुरू कर दूंगा तो आप भाग जाओगे, ये सब।
तो यहाँ पे हम लोगों को ये देखना है मॉडर्न रूल। सर फिर मॉडर्न रूल ये भी है, ये भी है, कौन सा फॉलो करना? बेटा ये इन डिटेल वाला मॉडर्न रूल है। काफी किताबों में बस असेट और एक्सपेंस ही लिया, असेट और एक्सपेंस हमने इन डेप्थ ले लिया, ड्रॉइंग, डेटर्स, लॉसेस सब लिया, तो हम लोग ये वाला मॉडर्न रूल फॉलो करेंगे। और ट्रेडिशनल रूल क्या होता है, दोनों भी रूल्स आपकी किताबों में दिए हैं, दोनों रूल में अब बताना जरूरी है क्योंकि आपके टेक्स्ट बुक में, आपके सिलेबस में दोनों रूल है। सर आंसर कैसे भी किया तो सेम आएगा, हाँ। सर एग्जाम में कौन सा रूल यूज करना, कोई भी रूल यूज करो। सर रियल लाइफ में कौन सा रूल यूज करना, कोई भी रूल यूज करो। सर आप कौन सा रूल यूज करते हैं? बेटा मैं मॉडर्न रूल हमेशा यूज करता हूँ, क्योंकि ये रूल ना कि मुझे सिर्फ Journal Entries पास करने में हेल्प करता है, बल्कि लेजर पोस्टिंग, बैलेंसिंग, आगे की जो अकाउंटिंग प्रोसीजर है उसमें भी मुझे हेल्प करता है। ये सर सो ट्रेडिशनल रूल क्या कहता है? ट्रेडिशनल रूल कहता है बेटा there are three types of accounts, है ना, मोटा मोटी तौर पे दो, देखो लिख के बताता हूं, और इन डेप्थ देखो तो थ्री। मोटा मोटी तौर पे पर्सनल और इम्पर्सनल, इम्पर्सनल में भी और दो आ जाते हैं, रियल अकाउंट्स और नॉमिनल अकाउंट्स। सो मैंने बोला था ना देयर आर टोटल थ्री, तो देखो वन टू थ्री, और अगर मोटा मोटी तौर पे देखो तो सिर्फ दो, पर्सनल और इम्पर्सनल। इम्पर्सनल से आणखी दोन फाटे फुटले, इम्पर्सनल के और दो सब ब्रांचेस आगे बेटा देखना जरा, रियल और नॉमिनल। सर अब इनका क्या मतलब है सब बताता हूं डिटेल में, प्लीज ध्यान देना, सारी चीजें डिटेल में बता दो बेटा। एक बार आपको फिर से बता देता हूं बच्चों, हम लोग meaning and fundamentals of double entry book keeping देख रहे हैं, जिसमें अकाउंटिंग सिस्टम में इंडियन सिस्टम भी है, इंग्लिश, इंग्लिश में Double Entry System, ये ही हमारी दुनिया है। आगे लाइफ टाइम आपको यही सिस्टम फॉलो करना है। सर हर जगह हाँ, हर एक कंपनी में हाँ, पार्टनरशिप फर्म में हाँ, सर हम कहीं पे भी जॉब करेंगे वहां पे भी ये रहेगा हाँ, हर जगह ये Double Entry System ही आपको काम आने वाला है और ये ही सिस्टम मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। क्लियर? पक्की बात। Indian system, single entry system के बारे में हम लोग अभी बात नहीं करेंगे, हम लोग आगे देखेंगे इसके बारे में क्या है। अभी हमें क्या देखना है, Double Entry System, बरोबर है। अभी आ, आप लोगों को सिंगल एंट्री पे कंसंट्रेट करने की जरूरत नहीं है, इंडियन सिस्टम पे भी कंसंट्रेट करने की जरूरत नहीं है। चलो आगे बढ़ रहा हूं बेटा। सो ट्रेडिशनल सिस्टम की मैं पहले बात करूंगा, बाद में मॉडर्न रूल आपको फिर से एक बार समझाऊंगा, लेकिन पहले हम लोग बात करते हैं अभी ट्रेडिशनल सिस्टम की। तो आप लोग अभी कहाँ खड़े हो बेटा? रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजैक्शन के लिए जो हमारा रूल्स था ट्रेडिशनल और मॉडर्न, तो अभी मैं बात कर रहा हूँ ट्रेडिशनल की। सो ट्रेडिशनल कहता है कि बेटा अकाउंट्स के बेसिकली कितने टाइप है, दो, पर्सनल, रियल। अगर इन डेप्थ जाके देखो तो कितने टाइप है, तीन, पर्सनल, रियल, नॉमिनल। वैसे कितने, दो, पर्सनल और इम्पर्सनल, पर्सनल और impersonal, personal account, impersonal account. Sir अभी इनका मतलब भी बता दो, इनके एग्जाम्पल्स भी बता दो, सब बता दो मेरे बच्चे, ध्यान देना।
सो पर्सनल अकाउंट्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या क्या आ जाते हैं, इसमें ऑल नेचुरल, इसमें क्या क्या आ जाते हैं, all natural, natural and artificial persons. Sir अब ये क्या है, all natural and artificial person? Natural person यानी हम आप जैसे लोग, आर्टिफिशियल पर्सन यानी कंपनी, बैंक, जिनका जन्म हमारी तरह नहीं हुआ है, जो पैदा हुए हैं अंडर सम लॉ और रूल्स और रेगुलेशन, वो सब हो गए बेटा आपके आर्टिफिशियल पर्सन। जैसे बैंक है, कंपनी है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है। जैसे एसोसिएशन आपने देखा ना, फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन, सब्जी वालों की एसोसिएशन, ऑटो वालों की एसोसिएशन, इनका ये एसोसिएशन वो एसोसिएशन है ना, तो वैसे एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है, कंपनी है, बैंक है, ट्रस्ट है, हॉस्पिटल्स है ना, ये सब क्या है, आर्टिफिशियल पर्सन है। लेकिन अकाउंटिंग में कोई फर्क नहीं पड़ता, पर्सन चाहे नेचुरल हो चाहे आर्टिफिशियल हो, अकाउंट्स दोनों को एक ही नजर से देखता है मेरे बच्चे। सर इसके एग्जाम्पल बताते हैं। मान लो आपने मिस्टर रमेश को उधारी में माल बेचा, तो रमेश आपका क्या हो गया, डेटर। तो रमेश अकाउंट कहां पे क्लासिफाई होगा, पर्सनल अकाउंट में। सुरेश अकाउंट पर्सनल अकाउंट में, यस और नो। आपने मिस्टर राम से उधारी में माल खरीदा, उधारीत तुम्ही माल विकत आणलं, कोणाकडनं रे बाळा, मिस्टर राम कडनं। राम काय झाला तुझा, क्रेडिटर। सो क्रेडिटर भी कहां पे क्लासिफाई हो गए, पर्सनल अकाउंट में। बैंक से लोन लिया तो बैंक अकाउंट क्या है, पर्सनल अकाउंट है। तो क्या हुआ, आर्टिफिशियल पर्सन है, लेकिन आएगा तो पर्सनल अकाउंट में। तो सारे नेचुरल और artificial person covered under the personal accounts. So यहां पे मैं लिख लेता हूं एग्जाम्पल्स इनके, debtors, creditors, bank, trust, hospitals है ना, hospital account, Zilla Parishad account, local authority, local authority, ZP, Zilla Parishad लिख ले बेटा, बाद में से याद नहीं रहेगा, और अभी के अभी लिख लो, जेडपी जिला परिषद, LA local authority, local authority म्हणजे पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, महानगर पालिका, ये सब आपकी लोकल अथॉरिटी है, लोकल अथॉरिटी। जेडपी भी लोकल अथॉरिटी है, है ना। Pimpri Chinchwad municipal corporation, Pune municipal corporation, Mumbai municipal corporation, ये सब आपकी लोकल अथॉरिटी है, यस और नो। ग्राम पंचायत लोकल अथॉरिटी है। तो ये सब एग्जाम्पल्स है ऑल आर्टिफिशियल पर्सन के। सर ये एग्जाम्पल का अचार डालना है क्या? नो नहीं बेटा, हम लोग ट्रेडिशनल सिस्टम देख रहे हैं, ट्रेडिशनल रिकॉर्डिंग का सिस्टम देख रहे हैं। उसमें ट्रेडिशनल सिस्टम कहता है कि जितने भी अकाउंट्स हैं मोटा मोटी तौर पे दो टाइप, पर्सनल इम्पर्सनल, और डिटेल में जाके देखूं तो पर्सनल और इम्पर्सनल के और दो, रियल और नॉमिनल। तो पहले सबके एग्जाम्पल समझ लो, मीनिंग समझ लो, उसके बाद ट्रेडिशनल का रूल है, ट्रेडिशनल का एंट्री पास करने का रूल है। जैसे मॉडर्न का हमने एक ही रूल देखा, डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट बढ़ते हैं डेबिट करो, क्रेडिट बैलेंस वाले अकाउंट बढ़ते हैं क्रेडिट करो, अपोजिट बोलने का काम नहीं। वैसे ही ट्रेडिशनल के भी कुछ रूल्स है। सर कुछ रूल्स मतलब एक से ज्यादा है क्या? हाँ, तीन रूल्स है। सर फिर उससे अच्छा तो मॉडर्न है, उससे अच्छा तो मॉडर्न है। हाँ बेटा, मैं तो इसीलिए तुम्हें बोलता हूँ कि हम लोग हर बार मॉडर्न रूल फॉलो करते हैं। सर फिर ट्रेडिशनल क्यों पढ़ा रहे हैं आप अभी? अरे बाबा आपके टेक्स्ट बुक में ट्रेडिशनल के हिसाब से भी आपको कभी कभार सॉल्व करने बोल सकते हैं। यस और नो? Journal Entries आप कोई भी तरीके से करो, आपका आंसर बिल्कुल वन थाउजेंड परसेंट सेम आएगा। Again it depends on your choice, but मैं आपको दोनों रूल बताना जरूरी समझता हूं। लेकिन एक बार आगे जैसे हम लोग बढ़ जाएंगे तो आगे हम लोग हर बार कौन सा रूल फॉलो करने वाले हैं? मॉडर्न रूल, बरोबर। मैं आपको जब भी एंट्रीज पास करूंगा तो मैं ट्रेडिशनल और मॉडर्न दोनों रूल से आपको एंट्री पास करके बता दूंगा, आंसर बिल्कुल सेम आने वाला है। चलो रियल अकाउंट में कौन कौन से अकाउंट आते हैं बेटा? एसेट्स ऑफ, सारे एसेट्स के account, assets of every description except, except म्हणजे उसके अलावा, किसके? पर्सनल के अलावा बाकी जो सारी एसेट है, except personal account. Personal account में जो असेट आ गई वो असेट फिर से रियल अकाउंट में नहीं आएगी। एक बार अगर कोई असेट पर्सनल अकाउंट में आ गई तो फिर से रियल में नहीं आएगी। जैसे bank balance, bank balance asset है, तुम्हारी संपत्ति है, मेरे बैंक में सौ करोड़ रुपए मेरी असेट है, मेरी संपत्ति है, लेकिन वो फिर भी रियल में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि बैंक ऑलरेडी कहां पे आ गया? पर्सनल में। तो कहने का अर्थ ये है मेरे बच्चे, जो अकाउंट ऑलरेडी पर्सनल में आ गए वो फिर से रियल में नहीं आएंगे। सर इसका मतलब जब भी हमें पहचानना है कि अकाउंट पर्सनल है कि रियल है, तो पहले हम लोग पूछेंगे, हे अकाउंट बता, काय तू पर्सनल अकाउंट आहे का बाड़ा, मतलब तू पर्सनल अकाउंट है क्या? अगर उसने बोला हाँ मैं पर्सनल हूं, तो रियल नॉमिनल का सवाल ही पैदा नहीं होता। और अगर वो पर्सनल नहीं है, पर्सनल अकाउंट नहीं है, मतलब वो क्या है? इम्पर्सनल है। तो इम्पर्सनल में रियल है कि नॉमिनल है, ये हम लोग चेक करेंगे। ये सुनो, सो इम्पर्सनल में यहाँ पे रियल में असेट संपत्ति प्रॉपर्टी, असेट संपत्ति property of every description except वो संपत्ति वो प्रॉपर्टी यहाँ पे रियल में नहीं आएंगी जो ऑलरेडी पर्सनल अकाउंट में आ गई। एग्जाम्पल सर इसके लिख लो example, cash, car account, computer account, furniture account, land account, building account, लिख ले लिख ले बेटा, building account, plant and machinery account, ये सारी आपकी रियल अकाउंट्स है। बिजनेस का नाम होता है, बिजनेस की गुडविल होती है, बिजनेस की जो गुडविल है वो भी रियल अकाउंट ही है बेटा, लिख लेता हूं यहाँ पे, बट वो इंटेंजिबल है, जिसको देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, टच नहीं कर सकते, वो इंटेंजिबल इन नेचर है, बट है तो रियल अकाउंट ही, है तो असेट ही। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ गुडविल अकाउंट, बिजनेस का name and fame of the business, goodwill account, copyright account, copyright, goodwill, copyright, आगे सब बताने वाला हूं, आगे इसके बारे में सारी बातें हम लोग करेंगे, पेटेंट राइट एक्सेट्रा। ये नीचे जो मैंने ग्रीन कलर के पेन से लिखा ये भी रियल अकाउंट है, ये भी सब असेट है, लेकिन ये ऐसी असेट है बाड़ा, ये मिस्टर इंडिया इंटेंजिबल, अदृश्य, याला अपन हाथ नहीं लाऊ सकत, ये इसको टच नहीं कर सकते, छू नहीं सकते, लेकिन वो होती है। आज अगर पार्ले जी का ब्रांड नेम, उसका गुडविल की अगर मैं बात करूं तो 1500 करोड़ के ऊपर का है बेटा, उसमें आपको एक भी बिस्किट का पैकेट नहीं मिलेगा, लेकिन पार्ले जी का आपको नाम मिल सकता है। अगर आपको वैसे बिस्किट बना करके उसके ऊपर पार्ले जी का नाम लगा के बेचना है तो आपको पार्ले जी की परमिशन लेनी पड़ेगी, ये पार्ले जी का कॉपीराइट है या पेटेंट राइट आपको लेना पड़ेगा उससे, यस और नो। मतलब गुडविल, कॉपीराइट, पेटेंट राइट की कीमत बहुत ज्यादा होती है। तो क्या हुआ, इन असेट को हम लोग टच नहीं कर सकते। जैसे मेरे पास ये सेल फोन है, ये भी असेट है, रियल अकाउंट में आएगा, मैं इसको टच कर सकता हूँ, मैं इसको टच कर सकता हूँ, बरोबर है क्या, ये टेंजिबल है। और जो गुडविल और पेटेंट राइट बता रहा हूं मैं, ये इंटेंजिबल है मेरे बच्चे, यस और। उसके बाद थोड़ा और आगे चलते, प्लीज ध्यान देना। इम्पर्सनल में बेटा आगे और क्या है, नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट्स में कौन कौन से अकाउंट्स आते हैं बेटा? All expenses, losses, income and gains. All expenses, losses, income and gains, ये सारे नॉमिनल अकाउंट्स में कवर हो जाएंगे, यस और नो। सर इनके कुछ एग्जांपल्स अभी बता दो बेटा, ये लो एग्जांपल्स लिख लो, ये लो, ये लिखो, सैलरी है ना, सैलरी दे रहा हूँ एम्प्लॉय को, प्रिंटिंग स्टेशनरी के बिल दे रहा हूँ, printing and stationery, electricity, electricity, भाड़ा दे रहा हूँ ऑफिस का, रेंट है ना, वेजेस दे रहा हूँ वर्कर को, है ना, टेलीफोन बिल, ये सब क्या है बेटा आपके एक्सपेंसेस के अकाउंट है, एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस। उसके बाद लॉसेस, लॉसेस, लॉसेस के भी अकाउंट्स लिख लो, लॉसेस, जैसे loss due to fire, loss due to fire, loss due to theft, loss due to theft, चोरी हो गया, T H E F T, loss due to earthquake, ये सब हो गए आपके लॉसेस वाले अकाउंट। उसके बाद इनकम, इनकम के भी अकाउंट से लिख लो बेटा, इनकम, इनकम लिखो, इनकम के अकाउंट, सेल आपकी इनकम है बेटा, इंटरेस्ट मिल रहा है आपको, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट मिल रहा है, इनकम, कमीशन मिल रहा है, commission received, income, C O double M I double S I O N, commission मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है, सेल हो गया है, इनकम है बेटा, ये सब आपके इनकम के अकाउंट है, इनकम, इनकम। और गेन, बैठे बिठाए प्रॉपर्टी के भाव बढ़ गए, लॉटरी लग गई, बगैर हार्डवर्क के जो कुछ मिल रहा है वो गेन है। डोंट वरी, इनकम और गेन की अकाउंटिंग ट्रीटमेंट सेम है, फर्क नहीं भी समझ में आए तो भी चलेगा। ये आपको मैंने एक्सपेंस लॉसेस इनकम गेन के एग्जाम्पल बताए। सो अब समझ में आए ट्रेडिशनल सिस्टम क्या कहता है, ट्रेडिशनल रूल क्या कहता है बेटा, प्लीज ध्यान देना। ये कहता है कि अकाउंट के टोटल कितने टाइप है, पर्सनल और इम्पर्सनल। इम्पर्सनल में भी रियल और नॉमिनल। मॉडर्न क्या कहता है बेटा, asset drawing debtors expense losses और इनके opposite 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 opposite, इन सबका डेबिट बैलेंस है, इन सबका क्रेडिट बैलेंस है। और मॉडर्न क्या कहता है, बस इतनी बात कहता है, डेबिट बैलेंस वाले अकाउंट बढ़ते हैं तो डेबिट करो, क्रेडिट बैलेंस वाले अकाउंट बढ़ते हैं तो क्रेडिट करो। बढ़ना कम होना समझ में आएगा ट्रांजैक्शन से। मॉडर्न रूल के बारे में हमने बेसिक्स में बात की है ऑलरेडी, डोंट वरी, वापस यहाँ पे बताऊंगा, बट आपको ये तो समझ में आया। ट्रांजैक्शन अगर रिकॉर्ड करना है, ट्रांजैक्शन अगर रिकॉर्ड करना है तो हमारे पास ट्रेडिशनल रूल भी है और मॉडर्न भी है, दोनों भी तरीके हैं, दोनों से आंसर सेम आएगा। सर दोनों पढ़ना जरूरी है? हाँ, बहुत आसान है, चिंता करने वाली बात नहीं मेरे बच्चे। चलो आगे, पक्की बात। सो अब आपको ये समझ में आ गया ट्रेडिशनल में पर्सनल रियल नॉमिनल। अब आज के बाद मैं पर्सनल इम्पर्सनल नहीं बोलूंगा, मैं पर्सनल इम्पर्सनल नहीं बोलूंगा, मैं क्या बोलूंगा, personal real nominal. Hey come on, personal real nominal. Personal में क्या क्या आ जाएगा बेटा बताओ जरा, all natural and artificial persons. Real में assets of every description except personal account. Except म्हणजे जो ऑलरेडी पर्सनल में आ गई वो यहाँ पे नहीं आएगी, एक्सेप्शन यानी उसके अलावा। और नॉमिनल में क्या आएगा, नॉमिनल में expense losses income gain. Real में क्या आ रहा है बेटा, असेट्स ऑफ एवरी डिस्क्रिप्शन। बस ये तीन चीज ध्यान रखना, पर्सनल में ये सब आ गया, रियल में ये आ गया, नॉमिनल में ये आ गया, इतना एक बार ध्यान रखना, बस आपको सारी चीज समझ में आएगी। और ये तो अपना प्लेटिनम रूल है, हुकुम का इक्का है, हर जगह चलने वाला है, एकदम बढ़िया। देखो बेटा, asset drawing debtors expense losses, इनका डेबिट बैलेंस है, ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं, डेबिट करो। Liability capital creditor income gain, इनका क्रेडिट बैलेंस है, ये टाइप के अकाउंट बढ़ते हैं, क्रेडिट करो। अपोजिट बोलने का काम नहीं, यस और नो। बढ़ना कम होना समझ में आएगा ट्रांजैक्शन से। क्या बोलते हैं बच्चों, मैं एक बार फिर से बता रहा हूं, जो बच्चे ने बेसिक्स देखा नहीं है उसको बेसिक देखना बहुत जरूरी है। चलो आगे चलो। अब यहाँ पे मॉडर्न में तो यही एक रूल है, लेकिन ट्रेडिशनल में टोटल तीन रूल है। एक पर्सनल का रूल है, एक रियल अकाउंट्स का रूल है और एक नॉमिनल अकाउंट्स का रूल है। टोटल तीन रूल है मेरे बच्चे। अगर आप ट्रेडिशनल वे से अकाउंटिंग करते हो, रिकॉर्डिंग कर रहे हो, अगर आप एंट्रीज रिकॉर्ड कर रहे हो, तो एंट्रीज रिकॉर्ड करने के लिए है कम ऑन एक बार फिर से ट्रेडिशनल वे से अगर आप एंट्रीज रिकॉर्ड कर रहे हो तो उसके लिए बेसिकली कितने रूल आपने ध्यान रखना है, तीन। इन तीनों रूल को प्यार से हम लोग गोल्डन रूल कहते हैं।
मैं लिख के बता रहा हूं, प्लीज ध्यान देना। इनको हम लोग क्या बोलेंगे प्यार से, गोल्डन रूल। सो अब मैं इन तीनों के रूल्स बताऊंगा, पर्सनल, रियल और नॉमिनल। हाँ बेटा ये देखो, पर्सनल का रूल रहेगा, रियल का रहेगा और एक नॉमिनल का। यानी पर्सनल अकाउंट है तो रिकॉर्डिंग कैसे करना, रियल है तो रिकॉर्डिंग कैसे करना, और नॉमिनल अगर है तो रिकॉर्डिंग कैसे करना। ये इसका तो रिकॉर्डिंग करना अपने को आ गया, आंसर सेम आएगा, डोंट वरी। चलो देखो अब मैं रूल बता रहा हूं बेटा, हाँ लिखो लिखो बेटा, golden golden rules of accounts, golden rules बता रहा हूं बेटा, लिखो। पर्सनल अकाउंट्स का रूल क्या है, रियल अकाउंट्स है तो क्या रूल है, और नॉमिनल, ये तीन टाइप थे ना इन डेप्थ में अगर देखा जाए तो। नॉमिनल अकाउंट्स के रूल क्या है, चलो देखो अब रूल देखना जरा क्या चीज है। पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है, ध्यान देना, रिसीवर को डेबिट करो, गहराई है बेटा बात में, प्लीज ध्यान देना। Debit the, debit the receiver, credit the giver. Personal rule क्या कहता है बेटा, पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है, पर्सनल में तो सारे पर्सन थे, नेचुरल एंड आर्टिफिशियल पर्सन, तो वो कह रहा है कि जो कोई भी रिसीवर है उसे डेबिट करो। मान लो मैंने मिस्टर राम को पैसा दिया तो mister Ram is receiver from the point of view of my business. So mister Ram को अगर मैंने पैसा दिया, राम मेरा रिसीवर है, राम को मैं पैसा दे रहा हूं, राम इज द रिसीवर, तो राम को डेबिट करो, राम को डेबिट करो। यस और नो, यस और नो। अगर मैं मिस्टर रमेश से पैसा ले रहा हूं, मिस्टर रमेश से मैं पैसा ले रहा हूं, मेरे बुक में अकाउंटिंग चल रही है, रमेश मेरे लिए गिवर है, रमेश मेरे लिए गिवर है, मैं रमेश को क्रेडिट करूंगा, क्रेडिट द गिवर। बहुत सिंपल है बेटा। पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है debit the receiver, credit the giver. Real account का रूल क्या है सुनना जरा, debit what comes in and credit what goes out. Debit what comes in and credit what goes out. Real account के रूल है। अगर असेट आ रही है तो उसको डेबिट करो, असेट जा रही है तो क्रेडिट करो। अब रियल अकाउंट है, रियल में तो असेट ही है ना, अभी हमने देखा था ना थोड़ी देर पहले। रियल अकाउंट में क्या है बेटा, देखो तो रियल अकाउंट में है असेट्स, पर्सनल में all natural and artificial person, और नॉमिनल में बेटा एक्सपेंस, लॉसेस, इनकम, गेन। तो रियल में असेट्स है, और ये रियल अकाउंट का रूल कहता है बेटा डेबिट व्हाट कम्स इन, अगर कुछ आता है कम्स इन, कम्स इन, कुछ आता है तो उसे डेबिट करो। रियल के लिए रूल है, मतलब रियल में असेट्स है, सो असेट अगर आ रही है तो असेट को डेबिट करो, असेट जा रही है तो असेट को क्रेडिट करो।
और नॉमिनल के रूल, रूल है बेटा बहुत सिंपल है। नॉमिनल में क्या थे? एक्सपेंस, लॉसेस, इनकम, गेन। तो देखो ये रूल क्या कहता है, debit all expenses and losses. Expenses और लॉसेस अगर हो रहे हैं तो एक्सपेंस और लॉसेस के अकाउंट को डेबिट करो, और इनकम और गेन होती है ऑल इनकम एंड गेन तो उनको क्रेडिट करो। इनकम और गेन हो रही है तो उनको क्रेडिट करो, एक्सपेंस लॉसेस को डेबिट करो, इनकम गेन को क्रेडिट करो। बिल्कुल चिंता मत करना, बस ये तीन रूल याद करके रख ले मेरे बच्चे। अब इसे, अब मैं इन तीनों रूल का प्रैक्टिकल एप्लीकेशन बताने जा रहा हूं, एंट्रीज आपको पास करके बता दो। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल रूल है बेटा। सर हम लोग क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे, आप लोग 11th standard commerce industry में जो आपका सब्जेक्ट का नाम है Book keeping and Accountancy, जिसमें सेकंड नंबर का टॉपिक है Double Entry System. हम लोग देख रहे हैं Double Entry System में एंट्रीज रिकॉर्ड करना है, उसके दो सिस्टम है, मॉडर्न ट्रेडिशनल, जिसमें ट्रेडिशनल में पर्सनल रियल नॉमिनल और पर्सनल रियल नॉमिनल के आपको मैं गोल्डन रूल्स बता रहा हूं, और ये रूल्स की मदद से आप एंट्री मारने वाले हो। सर एंट्री तो हमने मॉडर्न रूल से भी मारी थी बेसिक्स में। अरे हाँ मेरे भाई, मैं कितनी बार एक ही चीज बोल रहा हूँ, मॉडर्न से भी एंट्री मार सकते हो, इससे भी एंट्री मार सकते हो, किससे भी एंट्री मारो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। यस और नो, बस बताना जरूरी है, टेक्स्ट बुक में है। सर अदरवाइज ये रूल अगर नहीं भी हमने ध्यान रखा, सिर्फ मॉडर्न से भी कर लिया तो लाइफ टाइम काम चल जाएगा। अरे काम चलेगा नहीं, दौड़ जाएगा। बट ये भी तो पढ़ना जरूरी है बेटा, क्योंकि टेक्स्ट बुक में आपके दिया है, इसके ऊपर सवाल आएगा। मॉडर्न पे तो आएगा ही आएगा, इस पे भी आएगा। यस और नो। चल सो अब मैं यहाँ पे रूल अप्लाई करके आपको एंट्रीज पास करके बता रहा हूं बेटा, प्लीज ध्यान देना। मान लो पहला ट्रांजेक्शन है, ओनर ने बिजनेस स्टार्ट किया। देखो यहाँ ट्रांजेक्शन लिख रहा हूं, business example number one, business started, business started with rupees ten thousand. चलो आज तक हम लोग मॉडर्न रूल से अकाउंटिंग करते थे, यहाँ पे देखते थे कैश अकाउंट बनेगा और ओनर ने बिजनेस स्टार्ट किया तो कैपिटल, कैश बिजनेस में आ रही है, कैश असेट है, असेट का डेबिट बैलेंस से बढ़ती है तो डेबिट करो। याद है क्या बेसिक में? नहीं याद आ रहा होगा, ठीक है, वापस यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ। तो इस बार हम लोग करने वाले ट्रेडिशनल रूल से हम लोग एंट्रीज पास करने वाले बेटा, गोल्डन रूल से एंट्रीज पास करने वालों with the help of rules of personal, real and nominal account. चलो बेटा, चलो फटाफट से बताओ बेटा। हाँ, यहाँ पे कौन कौन सा अकाउंट बनेगा? एक तो बनेगा यहाँ कैश अकाउंट, ओनर ने स्टार्ट किया बेटा बिजनेस दस हजार रुपए से, दस हजार इक्कीस फॉर्म में लाए, कुछ बोला नहीं है, कौड़ी पत्थर असेट है क्या है कुछ बोला नहीं है, कार के फॉर्म में लाया, माल के फॉर्म में लाया, कुछ बोला नहीं, तो हम लोग सोचेंगे कैश लाया होगा इसने। और दूसरा ओनर का अकाउंट क्या नाम से बनेगा? Capital account. कैश कौन सा अकाउंट है बेटा? पर्सनल है, रियल है कि नॉमिनल है, है ना। फर्स्ट स्टेप अकाउंट्स आइडेंटिफाई करो। सेकेंड स्टेप नेचर पता करो कौन से कैटेगरी में क्लासिफाई होगा, कैश पर्सनल है, रियल है कि नॉमिनल है मेरे बच्चे, बोलो बोलो बोलो। कैश ये रियल अकाउंट है, देखो हमने थोड़ी देर पहले लिखा था मेरे बच्चे, रियल अकाउंट में क्या क्या आ जाएगा? कैश, कार, कंप्यूटर, फर्नीचर, सारी असेट, सारी असेट टेंजिबल हो इंटेंजिबल हो, बट वो असेट नहीं आएगी जो ऑलरेडी पर्सनल में आ गई।
सो कैश तो है रियल अकाउंट, कैश तो है रियल अकाउंट। चलो प्लीज ध्यान देना। सो रियल अकाउंट है यहाँ पे, तो रियल का रूल रहेगा, रियल का रूल रहेगा बेटा, रियल अकाउंट। कैपिटल, कैपिटल ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? कैपिटल किसके लिए बनाया? ओनर के लिए। कैपिटल किसके लिए बनाया बेटा? ओनर के लिए। ओनर कौन है? पर्सन। तो यहाँ पे कोई भी नेचुरल आर्टिफिशियल पर्सन कोई भी हो सकता है, तो ओनर कैपिटल ये पर्सनल अकाउंट में आ जाएगा। यहाँ लिख देता हूँ पर्सनल अकाउंट, ज्यादा करेक्ट है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल, क्योंकि कैपिटल किससे रिप्रेजेंट कर रहा है? ओनर को। रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट या पर्सनल अकाउंट जो कहना है कह लो, आगे हम लोग डिटेल में देखेंगे क्या फर्क है दोनों में। चलो कैपिटल ये ओनर का है मतलब पर्सनल अकाउंट है। Apply the rule and pass the entry. Third step क्या है बेटा? अप्लाई द रूल और लिख दो डेबिट हो रहा है कि क्रेडिट हो रहा है। चलो देखो तो बेटा कैश रियल है, रियल का रूल क्या था? Debit what comes in, credit what goes out. अब यहाँ पे बताओ मुझे कैश आ रही है कि जा रही है? कैश यहाँ पे आ रही है, कम्स इन और गोज आउट। यहाँ पे कम्स इन और गोज आउट किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? बिजनेस के। फर्स्ट चैप्टर में हमने एक कॉन्सेप्ट देखा था, अब आपको मैं बताया था ना लास्ट चैप्टर में कि पिछले चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट में आगे समय समय पे रिवाइज करूंगा। अब वो एक कॉन्सेप्ट था बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। वो कॉन्सेप्ट कहता था हे अकाउंटेंट सुन, जब भी तू एंट्री मारेगा, जब भी तू एंट्रीज पास करेगा, जब भी तू ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेगा, तब तूने किसके पॉइंट ऑफ व्यू से करना है? बिजनेस के। तो यहाँ पे comes in goes out, comes in goes out किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? बिजनेस के। अब मुझे एक बात बताओ, ओनर ने, ओनर ने बिजनेस में पैसा लाया, ओनर अलग बिजनेस अलग, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। ओनर ने बिजनेस में पैसा लाया तो बोलो ओनर की जेब से पैसा कम हो गया, चूल्हे में जान दो ओनर को, बिजनेस में पैसा बढ़ाना यानी बिजनेस में पैसा कम्स इन, बिजनेस में पैसा आया, comes in comes in comes in, पैसा comes in, cash real account है, कम्स इन, तो कैश को क्या करेंगे? डेबिट। यस और नो। और ये कैपिटल क्या है? पर्सनल अकाउंट है, तो पर्सनल का रूल ढूंढो ढूंढो personal, debit the receiver credit the giver. अब यहाँ पे बिजनेस को पैसा दिया, किसने दिया? ओनर ने। ओनर कौन है? गिवर। गिवर को क्या दो? क्रेडिट दो। गिवर को क्या दो? क्रेडिट दो। इसीलिए कैपिटल को मैं क्या करूंगा? क्रेडिट कर दूंगा। यस और no, that's it, game over हो गया। पर्सनल रियल नॉमिनल कुछ था, वही तीन स्टेप है। मॉडर्न में भी हमने ऐसे किया था, यहाँ पे भी कैसा भी करो सर, ये इसे मॉडर्न के हिसाब से किया तो हम लोग कैश का डेबिट बैलेंस बोलते हैं, असेट है तो, और डेबिट बैलेंस वाला अकाउंट बढ़ता है तो डेबिट करो, तो हम लोग डेबिट करते हैं। डोंट वरी, मॉडर्न भी अलग से बताऊंगा, ट्रेडिशनल पहले समझ लो अच्छे से। इसमें कुछ किसी को डाउट है? तीन स्टेप है। फर्स्ट स्टेप क्या है मेरे बच्चे? अकाउंट्स के नाम आइडेंटिफाई कर लो। सेकंड स्टेप क्या है बेटा? अकाउंट्स का नेचर समझ लो, कहां पे क्लासीफाई होगा, पर्सनल है, रियल है कि नॉमिनल है। और थर्ड स्टेप डेबिट है कि क्रेडिट है, क्या करना है देख लो। कैश यहाँ पे क्या था? रियल अकाउंट था। रियल अकाउंट का रूल क्या था? Debit what comes in. Business में कैश आ रही है, कम्स इन, तो मैंने क्या कर दिया? डेबिट।
कैपिटल कौन सा अकाउंट था? पर्सनल। तो पर्सनल का रूल क्या था? Debit the receiver, credit the giver. यहां पे बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, ये receiver, giver, comes in, goes out, expense, losses, income gain, ये सब you have to think from the point of business. ये सब आपको बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। अब यहां पे कैपिटल पर्सनल है, ओनर है, ओनर, ओनर कौन है यहाँ पे बिजनेस के लिए? रिसीवर है कि गिवर है? बिजनेस ने ओनर को दिया, बिजनेस ने ओनर को दिया कि ओनर ने बिजनेस को दिया? सर ओनर ने बिजनेस में पैसा लाया, ओनर यहाँ पे गिवर है, कैपिटल यहाँ पे कौन है? गिवर है। कैपिटल किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? ओनर को। तो ओनर यहाँ पे कौन है? गिवर। ओनर कौन है? गिवर। गिवर को क्या करो? क्रेडिट करो। ये देखो मैंने इसको पर्सनल का रूल था, गिवर को मैंने क्रेडिट कर दिया। तो एंट्री आप कैसे पास करोगे? Journal Entries का फॉर्मेट भी बेसिक में देखा था, डोंट वरी, यहाँ पे वापस बताऊंगा। यहाँ पे एंट्री कैसे पास करेंगे हम लोग? कैश अकाउंट डेबिट होने वाला है और कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होने वाला है। कितने से? दस हजार से। कितने से? दस हजार से। यस और नो? सिंपल है। ये था बेटा आपका गोल्डन रूल्स। ये क्या थे बेटा मेरे बच्चे? आपके गोल्डन रूल्स थे। यस और नो? उम्मीद करता हूं आपको गोल्डन रूल्स के बारे में थोड़ी बहुत आइडिया आई होगी, थोड़ी बहुत आइडिया आई होगी। अभी जो मैंने पढ़ाया बाळा सध्या जे शिकवलं त्याच्यातलं वीस पंचवीस टक्के जरी समजलं तरी खूप छान, काहीच प्रॉब्लेम नहीं। हम लोग इसके ऊपर काफी सारी हजारों एंट्रीज की प्रैक्टिस करने वाले, सारी चीज मैं आपकी करवा के लूंगा, समय समय पे टेस्ट भी लेने वाला हूं मेरे बच्चे। यस और नो? डन। आज का आपका होमवर्क क्या है? ये गोल्डन रूल जो मैंने बताया है, ये गोल्डन रूल को अच्छे से लर्न करके रख लो और साथों साथ समरी नोट्स बनाना शुरू कर दो मेरे बच्चे। यस और नो? इस रिलेटेड जो भी नोट्स है ऑलरेडी आपको मिल गया होगा। अगर कोई दिक्कत आती है तो स्क्रीन पे आपको नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है 9822093220, डेफिनेटली आप उस पर जाओ तो व्हाट्सएप कर सकते हो। Thank you very much, love you all, take care बेटा, बाय बाय बाय।